स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Aasan Pal में। आज मैं आपको मस्तिष्क की गर्मी का सबसे सस्ता घरेलू इलाज बताने वाली हूँ। जी हाँ, ऐसा इलाज जो बहुत ही सस्ता है और इसमें एक भी कोई लागत मूल्य नहीं है। घर में आपको आसानी से ये चीज़ें मिल जाती हैं। लगभग सभी के घर में तुलसी के पत्ते होते हैं और काली मिर्च होती है। तो काली मिर्च और तुलसी के पत्तों से ही आप अपने दिमाग को शीतलता प्रदान कर सकते हैं। आपको क्या करना है कि सुबह खाली पेट आप चार तुलसी के पत्ते लीजिए, उनको धो लीजिए और काली मिर्च आपको चार लेना है और इन्हीं चार पत्तों और चार काली मिर्चों को आपको अच्छे से खूब चबा चबा कर आपको खा लेना है। यदि आप नहीं चबा कर खा सकते हैं तो आप उसे पीस लीजिए। आपको ये पत्थर पर पीसना पड़ेगा क्योंकि मिक्सी में ये पीसना संभव नहीं है, तो आप चबा लीजिए या फिर उसको पीस कर आप ग्लास में घोल कर पी सकते हैं। तो आपको ये लगातार 12 से 15 दिन तक आपको खाली पेट खाना है, तभी आपको ये आराम करेगा। यदि मान लीजिए कि आपको लग रहा है कि दो चार दिन खाने के बाद आपको किसी भी तरह से कोई शरीर में असुविधा समझ में आ रही है या आपको सूट नहीं कर रहा है या कुछ भी है, तो आप इसकी क्वांटिटी कम कर दीजिए। जैसे दो या तीन आप तुलसी के पत्ते और काली मिर्च ले सकते हैं और बारह पंद्रह दिन की बजाय आप सात दिन भी खा सकते हैं। यदि कोई बच्चा है तो आप उसकी उम्र के हिसाब से भी ये क्वांटिटी कम कर सकते हैं। आप देखिए कि आपका जो सिर दर्द गोली दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा था, आप किस कोई भी बाम लगा रहे थे उससे ठीक नहीं हो रहा था, क्योंकि ये मस्तिष्क के लिए मैंने बताया है, तो आप ये मस्तिष्क के लिए ये बहुत ही उम्दा घरेलू उपाय है, आप ये ज़रूर करिए, आपको शत प्रतिशत आराम मिलेगा। और इसके अलावा मैं आपको परहेज़ के तौर पर बताना चाहती हूँ कि आप ज़्यादा सोचा विचारी से बचें और इसके अलावा आप गर्म तासीर की चीज़ें कुछ दिनों तक ना ही लेवें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आप ठंडी तासीर में जैसे दही या आप छाछ वगैरह इनका सेवन आप लगातार कुछ दिनों तक करिए, आपको शत प्रतिशत आराम मिलेगा। ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।